वेलकम बेक फ्रेंड्स आप सबका स्वागत है फिल्मी स्नैप चैनल पे और आज की स्टोरी है सेवन पाउंड्स एक आदमी जिसका नम बैन है वो 911 डायल करता है जो कि पुलिस का नमर और फोन पर सुसाइड की रिपोर्ट करता है वो देसे पुलिस फूछते है कि कौन करना चाता है सुसाइड वो कहता है कि मैं और पूरी कहानी फ्लैश बैक में चले जाती है वो कहता है कि साथ दिन में इस पूरी दुनिया को बनाया और मैंने सिर्फ साथ सेकंड में अपनी पूरी जिंदी की बरबात कर दी अब कहानी आगे बढ़ती है वो एक मीट डिली में पौन रखते ही बहुत दुखी और परिशान हो जाता है कि वो इस तरह का इंसान नहीं है, वो बस उस अंधे इंसान के मन को परखने के लिए सब कुछ बोल रहा होता है, क्योंकि वो जानना चाता था कि वो अंधा इंसान दिल का कैसा है, अब यह कहानी आगे बढ़ती है, और उसे हार्टकीक बहुत बड़ी बिमारी है, जिसका बस एक ही इलाज है और वो है हार्ट ट्रांस्पलांट, मगर उसका बलड ग्रुप रेर होने की वज़े से, उसे कोई डोनर नहीं मिल रहा होता, और दूसरी तरफ वो हॉस्पिटल के बिल्स को चुकाने में बहुत दिक् पहुंच जाता है, वहाँ एमली उसे लिफ्ट में मिलती है, मगर बैन कुछ नहीं बोलता, इसके बाद एमली एक वाड की तरफ जाती है, और बैन भी उसके पीछे पीछे जाता है, और दरवाजे के पास खड़ा होकर वो एमली को देख रहा होता है, और जहां अचानक एम को बहुत प्यार करता था, पर अब वो उस दुनिया में नहीं है, इसके बाद वो एक केर रूम में जाता है, केर रूम उसे कहते हैं जहां पर बुढ़े लोगों का ख्याल रखा जाता है, वो काउंटर पर अपना परिच्या बैन थामस IRS डिपार्टमन का कार दिखा कर करता अंदर एक आदमी से मिलता है, जिसका नाम स्टीवर्ड होता है, दर असल स्टीवर्ड को बोन मैरो की जुरत होती है, और बैन ये देखना चाता है, कि वो सच में जुरूत मन है कि नहीं, वो देखता है कि वो एक बुढ़ी औरत को दवा पिला रहा होता है, और उसका भेह उस बुड़ी औरत के साथ बिलकुल भी अच्छा नहीं होता और जहां वो स्टूवर्ड से मिलता है तो उसे नहीं पता होता है कि बैन का इरादा उसकी मदद करने का है वो उसे अपनी financial problems बताने लगता है क्योंकि बैन उसकी नजरों में एक IRS officer है बैन कहता है कि बाहर तुम्हारी BMW कार खड़ी है तो कि बहुत महंगी कार है इस बात को सुनते स्ट्रीवर्ड के चहरे से हवाईया ओडने लगती है बैन उसके office से निकल जाता है क्योंकि वो समझ जाता है कि ये आदमी जूट बोल रहा है अब एमिली का इलाज चल रहा होता है बैन उस जगह एक बार फिर जाता है और वहां कैंटीन में बैठ कर किताब पढ़ने का बहाना करता है दरासल वो एमिली को observe कर रहा होता है और जब एमिली उसे देखती है तो वो बैन की तरफ आती है और कहती है क्या तुम मेरा पीछा कर रहे हो क्योंकि उसने बैन को दूसरी बार देखा होता है और उसे observe कर रहा होता है बैन बोलता है क्या आप यहां बैठ ना पसंद करेंगी इस एमिली और इसके बाद एमिली वहां बैठ जाती है फिर बैन कहता है कि मैं तुम्हारे पिछले तीन साल की इंकम स्टेटमेंट देख रहा हूँ और यह कहते हुए बैन फाइल को पलट कर देखने लगता है फिर अचानक से एमिली कहती क्या तुम रात को अचानक से मेरे हॉस्पिटल के रूम में आये थे बैन उससे जूट बोलता है कि नहीं मैं तुम्हारे रूम में नहीं आया था आयरस इस तरह से काम नहीं करती फिर कुछ देर तक बैन उससे उसकी इंकम स्टेटमेंट के बारे में बात करता है और इसके बाद एमिली वहाँ से जाने लगती है Ben बोलता है कि मैं तुम्हारे टच में रहूंगा और वो वहाँ से चली जाती है अब Ben अपने बड़े से घर को छोड़ कर एक छोटे से होस्टल यानि कि होटल में शिफ्ट हो जाता है कुछ दिनों बाद Ben Emily के घर जाता है Emily बाहर निकलती है और Ben से पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो वो बोलता है कि मैं तुमसे मिलने आया हूँ उस वक्त Emily अपने कुटे को वाक पर ले जा रही होती है फिर Ben कहता है कि ठीक है मैं भी साथ चलता हूँ अगर तुम्हें कोई प्रॉबलम ना हो तो फिर वो दोनों डॉक को वाक कराने के लिए निकल जाते हैं वहाँ उनकी आपस में काफी बाते होती है जब वो वापिस आते हैं Ben पूछता है कि क्या तुम्हारे पास कोई सोर्स आफ इंकम है इस पर Emily कहती है कि फिलहाल मेरे पास कोई अच्छी जॉब नहीं है बढ़ चोटे मोटे काम करती हूं जिससे कुछ पैसा मिल जाता है लेकिन फिलहाल तो मुझे एक घर रैंट पर देना होगा क्योंकि मुझे मेडिकल्स के बिल देने है अब Ben उससे कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हें हार्ट का प्रॉब्लम है और तुम्हारी बिमारी का स्टेटस टू है और इसका एक ही इलाज है अब हो है हार्ट ट्रांस्परंट पर तुम्हारा बलड ग्रूप बहुत रेर होनी के वज़े से तुम्हें डोनर मिलना बहुत मुश्किल है बैन उसे आगे कहता है कि तुम्हें अपना टेक्स के बारे में चिंता करने की कोई जूरत नहीं है मैं तुम्हारे अकाउंट्स फ्रीज करवा दूँगा जिससे तुम्हें छे महेने का एक्स्टेंशन मिल जाएगा एमिली उसे ठैंक्स कहती हो और ये भी कहते है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम मेरी बहुत बड़ी मदद कर रहे हो बैन कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें जिन्दीकी में एक और चांस मिलना चाहिए ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है वहीं दूसरी और ये दिखाते है कि बैन अपने होटल की रूम में बहुत बड़ा एक्विरियम लेकर आता है जिसमें कुछ फिश और जैली फिश रखता है फिर वो कहता है कि जिन्दिकी में जब पहली बार मैंने जैली फिश देखी थी उस वक्त मैं 12 साल का था मेरे डैड ह हमें एक्विरियम हाउज ले गए थे मैं कभी नहीं भूल पाया जो उन्होंने मुझे बताया उन्होंने बताया जैली फिश इस दुनिया की सबसे खतरनाक जीव है लेकिन मेरे लिए ये इस दुनिया की सबसे खुबसूरत चीज है अब बैन अपने बच्पन की एक दोस्त से मिलता है बैन को कहता है कि आज मैं डॉक्टर से बात की थी वो तुम्हारी फाइल्स कल देखेगा इस पर बैन कहता है कि बस इतनी सी बात है और कुछ पूछ रहा था वो इस पर उसका दोस्त पूछ रहा था कि वही सवाल बैन कहता है कि जवाब भी वही है बैन का दोस्त को के बोलता है हाँ मुझे अपना वादा याद है फिर बैन का दोस्त गुस्से में उसे कहता है कि जब से मैंने हो समहला है तुम्हें जानता हूं ये काम जो हम कर रहे हैं ये मेरे लिए भी एजी नहीं है और वो अपने आशू पोस्ते हुए कहता है कि मैं कोशिश करूँगा कि सब कुछ प्लैन के मताबिक हो तुम घबराओं मत इस पर बैन अपने दोस्त को थैंक्यू कहता है फिर उसका दोस्त दुखी होकर वहां से चला जाता है इसके बाद बैन एक लेडी से मिलने जाता है ये वही लेडी होती है जिसको बैन लीवर डोनेट करता है वो उस पीटता है आखरी बार उसे इतना मारा था कि इसके रिप्स में फेक्चर हो गया था इसके दो बच्चे भी है और वो डर के मारे पुलिस से कंप्लेंड भी नहीं करती अब बैन उस लेडी के घर जाता है और उसे कहता है कि मैं आपकी मदद करना चाहता हूं इस बात पे वो कार्ड वहां रख देते हैं और यह कहता है कि फिर भी अगर तुम्हें हेल्प की जुरत हो तो मुझे कॉल करना और बैन वहां से निकल जाता है बैन लोगों की मदद करना चाहता है क्यों कुछ नहीं पता अब बैन जोर्ज नाम के एक हौकी कोस से मिलता है यह एक अच्छा इ किड्नी डोनेट कर देता है किड्नी डोनेट करने के बाद जोर्ज पूछता है बैन वाय मी बैन बोलता है वहां से चला जाता है यह दिन जब एमिली अपने डॉग को सेर कराके वापस घर आती है तो बेहोश हो जाती है और उसके पड़ोसी उसे हॉस्पिटल में और उसके प्धाने ओंग आने और वह उसकी लिए फिकर मंध है और कहीं न कहीं वह बैंसे एमोशनली क्रेक्ट हुछा चुकी है अब बैन फोन पर उसे कहानी सुनाना शुरू करता है और वह कहानी सुनाते सुनाते हॉस्पिटल पहुँच जाता है और देखते हैं एror नही पता होता है कि बैन भी ऑस्पिटल में है वो बैन को जगाती है और तभी डॉक्टर अंदर आती है और वो उसे बताते है कि तुम बेहोश इसलिए हो गए थी क्योंकि तुम्हारे दिमाग के बलड की सप्लाइ बंद हो चुकी थी इस पर एमली पूछती है कि अब मेरे पास कि इतना टाइम बचा है डॉक्टर कहते है के एक मेहना या श arguably जादा से जादा छे हफ़ते सुनने के बाद वह उमोश्णल हो जाती है क्योंकि वो मरने वाली है फिर डॉक्टर उसे एक पेजर देती है और कहती है कि जब इसकी लाइट आफ हो जाए तो समझ लेना तुम्हें कोई डोनर मिल गया यह सुनकर अंदर ही अंदर बेन भी काफी एमोशनल हो जाता है बेन उसे बोलता है मैं कैफेटरिया जा रहा हूँ तुम्हारे ले कुछ खाने के लिए लेकर आता हूँ लेकिन एमली बहुत रो रही होती है वो उसका हाथ पकड़ती है और बोलती है विल्यू स्टे क्या तुम यहां और रुकोगे बेन कहता है हाँ और बेन वहां पर रुक जाता है अब कुछ दिनों को बाद बेन को एक फोन आता है और बेन अपने होटल के रूम में होता है और एक औल उसी लेडी का होता है जिसका बॉइफरंड उसे मारता है और जिसकी हैल्प करने के लिए वो उसके घर गया था इसके बाद वो बैन से मिलने आती है और बैन उसे बोलता है कि तुम्हारे बच्चे बहुत मासूम है और वो एक अच्छी जिंदकी डिजर्व करते हैं तुमें नही जिंदकी की शुरुआत करनी चाहिए और वो उसके लिए लिफाफा देता है और सारे सपने देखे होते हैं और आज बैन ने सारे सपने उस लेडी को दे दिए वहीं डूसरी तरफ यह दिखाते हैं अब Emily hospital से charge हो गई है और बैन उसे hospital लेने जाता है Emily बैन के बारेमें जानना चाहती है पर बैन इस बारेमें कोई बात नहीं करना चाहता, इस बात से अमिली नराज हो जाती है, अब अगले दिन बैन उसके घर जाता है, और वो एक बहुत खुबसूरत जगह वाक करना जाते हैं हलाकि अमिली बैन के बारे में कुछ भी नहीं जानती, लेकिन कहीं न कहीं वो उसे पसंद करने लगी थी, अब बैन एमिली एक जिगह बैठ जाते हैं, एमिली बैन को बोलती है कि मैं वो सब करना चाहते हैं, जो मेरा मन है मैं दोबारा जीना चाहती हूं और हर चीज को महसूस करना चाहती हूं मैं पूरी दुनिया घुमना चाहती हूँ और सच तो यह है कि Emily मरने वाली है Ben उसकी बात को ध्यान से सुनता है और उसके बालों को ठीक करने लगता है और यहाँ पर यह पता चलता है कि दोनों दूसरे के connect हो चुके हैं Ben जैसे एक हामोशी से उसे यह कह रहा हो कि सब ठीक कर दूँगा अब Ben इसके बाद एक hospital जाता है जहां एक बच्चे के bone marrow की जुरत होती है और Ben उसे अपना bone marrow donate कर देता है डॉक्टर उसे बोलता है you are a brave guy क्योंकि bone marrow देने में बहुत pain होता है और Ben इस दर्द से हो सहरा होता है इससे पहले भी Ben steward नाम के एक आदमी को अपना bone marrow donate करना चाता था पर वो एक अच्छा इंसान नहीं था इसलिए Ben ने उसे अपना bone marrow donate नहीं किया अगले दिन Ben को Emily का call जाता है और वो उसे dinner पे invite करती है एमिली के घर पे dinner के लिए जाता है वो दोनों dinner करते हैं dance करते हैं और इसके बाद Ben उसके store room में जाता है एमिली को दिखाता है उसकी वो printing machine जो उसने ठीक कर दी थी जिसे और कोई mechanic ठीक नहीं कर पाया था और वो उसके पिता की निशानी होती है एमिली मशिन को चलता हुआ देखकर इतनी कुछ हो जाते कि Ben के गले लग जाते है और वो एक दूसरे को किस करते है और कुछ पलों के लिए वो दोनों अपने गमों को भूल कर एक दूसरे में खो जाते है इसके बाद Ben भागता हूँ अपनी कार की तरफ वो गिफ्ट लेने के लिए जाता है जो वो एमिली के लिए लाया होता है वहाँ Ben का भाई पहुँच जाता है Ben को देखते ही वो उस पर चिलाता है कि तुम यहाँ क्या रहे हो Tim मैं कब से तुमें मिलने की और बात करने कोशिच कर रहा हूँ Ben बोलता है कि अभी तुम जाओ मैं कल तुम से मिलूँगा Ben का भाई बोलता है कि जो काम तुम कर रहे हो वो इलीगल है मुझे मेरा ID कार वापस चाहिए Ben उसे उसका ID कार वापस कर देता है और यहां यह पता चलता है कि IRS officer Ben नहीं बल्कि उसका भाई है और Ben का असली नाम टेम होता है जो कि IRS officer नहीं बल्कि MIT से पास आउट एक बहुत बड़ा इंजिनेर होता है वो नकली IRS officer इसलिए बनता है ताकि वो जिन लोगों की मदद करना चाहता है उसके बारे में अपनी information collect कर सके इसके बाद Ben जो कि असल में team है वो Emily के पास जाता है और Emily वो एक दूसरे को बहुत प्यार करते है और दोनों के बीज में संभोग होता है और इसके बाद Emily सो जाती है और Ben की नजर उस पेजर पर पढ़ती है जो डॉक्टर ने उसे दिया था और ये बोला था कि जिस दिन इस पेजर की लाइट बंद हो जाएगी तो समझ लेना कि तुम्हें donor मिल गया यह याद आता ही team पेजर हो जाता है और वो भागता हुआ hospital जाता है और Emily के डॉक्टर से पूछता है कि donor मिलने के कितने chances है वो बोलती है कि 305% मतलब almost ना यह सुनने के बाद team वहां से बाहर आता है और वो अपने दोस्त को फोन करके बोलता है कि तुम्हें अपना वादा याद है ना उसका दोस्त बोलता है कि हाँ याद है शुरू हुई थी जहां पर वो पुलिस को अपने सुसाइड की ख़बर देता है और बोलता है कि मैं सुसाइड करने वाला हूं और अपना एडरस देकर वो फोन कट कर देता है अब सवाल यह उठता था कि team ऐसा कर क्यों रहा था और इस गिल्ट से बाहर आने के लिए team साथ लोगों की help करता है क्योंकि उसकी वज़य से साथ लोगों की जान गई थी आला कि team अब जिन्दा रहना चाहता है क्योंकि वो एमिली से प्यार करता है लेकिन वो अगर जिन्दा रहेगा तो एमिली को मरना पड़ेगा क्योंकि team ही है जो अपना हार्ट उसे दे सकता है और इसकी वज़य है इनका same blood group जो की rare होता है अब team बात टब में जाता है और उसके अंदर जैले फिश को छोड़ देता है जैले फिश जो इस दुने की सबसे जैले जीव है में से एक है वो team को काट लेती है team की मिर्ति हो जाती है team ने अपने बात टब में आइस इसलिए डाली होती है ताकि उसके मरने के बाद भी उसके और गन सही सलामत रहे एमली को team का हार्ट लगा दिया जाता है और वो पूरी तरह से ठीक हो जाती है एक दिन team का भाई Emily से मिलने आता है और उसे सब कुछ बताता है और यह भी बताता है कि team ने उसे भी अपना एक लंग डोनेट किया था यह सारी सच्चा है जानने के बाद Emily बहुत रोती है emotional हो जाती है क्योंकि वो team को मिस कर रही होती है कुछ दिन बाद Emily उस अंदे आदमी से मिलने जाती है जिसे team ने अपनी आखे डोनेट की थी जब उस अंदे आदमी से मिलती है जब वो अंदा आदमी जो देख सकता है एमली के सामने आता है तो उसकी आखों में आसुआ जाता है क्योंकि वो आखे टिम की होती है और एमली का दिल जोर से धाड़कन लगता है क्योंकि वो दिल भी टिम का होता है और इसके बाद एमली उस आदमें को गले लगकर जोर जोर